उत्तर प्रदेश सरकार ने शहर में विश्वस तरिये मेट्रो लाइट रेल की परिकल्पना की है। परियोजना की DPR को राज्य सरकार अक्टूबर 2020 में मन्जूर कर चुकी है। और अब ये केंद्र सरकार के अनुमोदन के विजाराधीन है। गोरखपुर में 28 किलोमीटर लंबे और पूर्ण तया एलिवेटेड दो कॉरिडोर का प्रस्ताव है। जिसकी अनुमानित लागत करीब 4672 करोड रुपए है। प्रस्तावित मेट्रोलाइट लो फ्लोर ट्रेन होंगी जिसमें 3 कोच होंगे और लगभग एक ट्रेन में 400 यात्री सफर कर सकेंगे। मेट्रोलाइट ट्रेन की अधिक्तम स्पीड करीब 60 किलोमीटर पती घंटा होगी। गोरखपुर मेट्रोलाइट पर योजना को इस तरह डिजाइन किया गया है कि ये शहर के सभी प्रमुक स्थानों जैसे रेलवे स्टेशन, एम्स, शैक्षिक संस्थानों, पूर्वोतर रेलवे मुख्यालय और मार्केट एरिया को जोड़ेगी। गोरखपुर एरपोर्ट भी पहले कोरिडोर के नस्दीक ही है। पहला कोरिडोर शामनगर से मदन मोहन मालविया एंजिनियरिंग कॉलेज के बीच बनेगा, जिसकी कुल लंबाई 15.14 किलोमीटर प्रस्तावित है, जिसमें कुल 14 स्टेशन होंगे। पूरी तरह एलिबेटेड इस कॉरिडोर में शामनगर, शास्त्री नगर, गोरखनात मंदिर, धर्मशाला, गोरखपुर रेलवे स्टेशन, युनिवर्सिटी, रामगाड लेक, एम्स, मदन मोहन मालविया एंजिनियरिंग कॉलेज प्रमुख स्टेशन होंगे। शामनगर मेट्रो स्टेशन के पास ही मेट्रो का प्रमुख डेपो होगा, जहां से मेट्रो का संचालन और रख रखाव होगा। ट्रांसपोर्ट नगर और नौसड हैं। धर्मशाला मेट्रो स्टेशन दोनों कॉरिडोर का इंटर्चेंज स्टेशन होगा। मेट्रो लाइट पर योजना को निर्मान कारे के शुरू होने के चार साल के भीतर पूरा करने का लक्ष है। गोरखपुर में मेट्रो लाइट के निर्मान से शहरवासियों को तेज, सुविधा जनक, प्रदूशन मुक्त और सुगम यातायात का लाभ मिल सकेगा। मेट्रो लाइट रेल पर योजना के साथ अब उत्तर प्रदेश का गोरखपुर भी होगा विकास के पत पर अग्रसर।